आज उसी कड़ी में आप लोगे साथ इस खुशी के पहले में मैं आपको बताना चाहता हूं कि वहां के एक बहुत मशूर पॉलिटिकल फैमिली से बिलॉंग करती हैं और पॉलिटिकल खुद पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है डॉक्टर शेहनाज गनाई आज हमारे पार्टी में जॉइन हो रही है उनका पॉलिटिकल केरियर जो है वो पिंच पलचाल एरिया है वहां से जो एक्टिव रही हैं बराबर आप लोग को जानते हैं बहुत एक्टिव हैं और उन्हें बड़ी अच्छी भूमिका वहां निभाई है जब हमेदार तरुन्चुक साहब है हमारे साथ आप जो डॉक्टर जितेंदर सिंग जी बैठे हैं सभी को मालम है वो उधम नगर से एंपी उधम अधंपूर से एंपी भी है और एक बड़ी नेता महिलाओं की लिए वहां गुजर बकरवाल पहाडी भाईयों के लिए एस्टी शेत्र में रहका उनके लिए लगातार संघर्श करने वाला एक ऐसा चेहरा है जिसने 15 साल एक सोचल एक्टिविट्स के नाते एक वॉरियर के नाते विल्कुल पाकिस्तान के साथ डटा हुआ शेत्र है बॉर्डर का शेत्र है वहां पर एस्टी भाई काफी मात्रा में रहते हैं उनके लिए नहीं काफी लड़ाई लड़ी और उनके संघर्श को एक विराम तक पुंचाया है मैं आज उनका यहां स्वागत करता हूं उन्होंने यह जब इच्छा जाहिर की कि मैं भारती जंता पार्टी में शामिल होना चाहती ह एक शुब पहला और शुब आगास भी रहेगा आप जैसे कि तरुंग जी कह रहे थे गत दस वर्षों में प्रधान मंतरी श्री निरेंदर मोदी जी ने ना केवल परिश्रम के साथ पलके वे नहायती सम्वेदर शीता के साथ जमू किश्मीर में यह प्रिवर्तन लाने का काम किया है जिए आप समर्ण करें तो प्रधान मंतरी बनने के तुरुंद बाद और ये कोई साधारन बात नहीं रहती यह आप इस बात पर गोर करें कि भारतीय समाज में पहली दिपावली का कितना बात तो रहता है यहां परधान मत्री अपनी पहली दिपावली कहीं और ना बिता करके बाड़ पीड़तों के बीच उता रहती है यानि उनके मन में उस फरकार की रिष्टा भी थी पीड़ा भी थी दर्द भी था समीदन शीरता भी थी और फिर एक के बाद एक सबसे बड़ा पैकेज भी मोदी जी के द्वारा ही जमू किश्मीर को दिया गया बार बार वहां का प्रवास हुगा और सबसे अधुत कारे अनुशे 370 को हटाने का ने जोड़ा था लेकिन यदि लोक तंत्र का की परिभाशा ये है कि कोई भी बच्चा किसी भी घर में जन्म लेता है मां को ये स्वपन देखने का साहस होके बड़ा हो करके वो बड़े से बड़े पत पर आसीन हो सकता है यदि अहसास पहली बार जमू किश्वी में अब होने लगा और वो लोग जो सेल्फ रूल और इटानमी की बात करते थे उन्होंने वहां पर ग्रास रूड पर जिला परशिदे नहीं बनने दी पंचायते नहीं बनने दी सेल्फ रूल का भी प्राय तो होना चाहिए कि धरती से ज जन्मा हो वो कैसा लोक तंतर और पहली बार इस लोक तंतर के उदेगा प्रप्टर शेनाज गनाई जी का पार्टी में स्वागत और उनने फॉर्मेली जॉइन भी किया है अब मैं उनसे आग्रा करूंगा कि कुछ शब्द अपने वो प्रेस के सामने रखें धन्यवाद आध पुझे भारतिया जन्ता पार्टी के परिवार में शामिल होने का मोका मिला इसके लिए मैं अपने आपको उसो भाग्य मानती हूं और भारतिया जन्ता पार्टी की लीडर्शिप का धन्यवाद करती हूं मोदी जी के नेतित्व में जो पिछले दस साल में भारतिया जन्ता पार्टी की सरकार देश में चल रही है उसके ऐसे कारे और देश के हर निवासी के उज्वल भविश्य के के लिए जो किये हैं उन सब से परभावित होके आज मैं समझती हूं देश के हर इलाके से और खास तोर पे जम्मौ कश्मीर की जो अवाम हैं जम्मौ कश्मीर के जुनागरेखें वो भारतिय जनतापाटी के साथ जुनने के लिए उच्षक है क्योंकि मोदी जी ने जो मंत्रा दिया सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास आज ये भारत के आखरी कौने तक आखरी व्यक्तिकों सशक्त कराने में काम्याब हूआ है और मैं जिस शेतर से आती हूं जम्मौ कश्मीर के पुनजिला से वह एक बारडर का बेल्ट है और आज देश के हर कोने से लेके जम्म कश्मीर के हर कोने तक हर युवा, हर गरीब, हर किसान, हर नारी को मोदी जी के ने तर्टों में चल रही सरकार ने सशक्त किया है, मजबूत किया है और केंदरे की जितनी भी स्कीम जे उसका फाइदा देश के हर कोने में पहुंचा और जम्म कश्मीर में भी पहुंचा और आज हम देख रहे हैं कि जम्म कश्मीर एक बदलता जम्म कश्मीर नजर आ रहा है, उस जम्म कश्मीर में आई तरकी और खुशाली और हर इनसान अपन कर रहा है अभी अभी चुक साब ने बताया कि टुरिजम आज उन्चाइओं पर है पूरे देश क्या विदेश से लोग जम्मो कश्मीर में तुरिस बन के आ रहा है ये सब जो है निया कश्मीर की वज़ा से है आज कश्मीर में जो शांती हम देख रहे हैं जो तरक्की देख जो खुशाली देख रहे हैं और हर एक नागरी जो सशक्राइब तो